प्रिशा चैनल और आज हम बात करने वाले हैं कि बिना डाइट या बिना एक्रसाइज की हम अपना वेट कैसे कम करें चली शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स आज मैं आपको ऐसे रेमेडी बताने जा रही हूं जिससे आपका फैट बहुत जल्दी लूग हो जाएगा सब्रेंडों में और लिससे सेस्टे के बात आज करने के बात करोंडे को एक्सराइज के बात बहुत सारा वेट पॉटन कटेμक पेड लें स्टान गुफाइज के बात करने चौश्य पारले हम प्रेंडों में पूर्दी और पर घुजिंवां को या जास ane कोई वेट कम करने के लिए तो उसको भी चंटीनु कर सकते हैं और इस ड्रिंक को अगर साथ में लेते हैं तो आपको ज्यादा एफ़क्ट देखने को मिलेगा और अगर आप कोई डाइट नहीं ले पादे हैं या एक्सराइज करने के आपके पास टायम नहीं है तो तो भी मैंने भी इस ड्रिंक को ट्राय किया है और मुझे काफी हल्प मिली है इसलिए मैंने सोचा कि मैं इस पेक वीडियो बनाती हूं और जिनका प्रग्नेंसी के बाद काफी वेट या स्टमक बढ़ गया है तो उनको काफी हल्प मिलेगी अगर आपको थाराइड है या फिर शु उसके बाद ही इस ड्रिंक को लिजिए ये निन्क बंक अपको पांचिन आ informing कर लेने हैं और उने गाट कर लेना मिड में से और इसी तरह से सारे लेमन को कट कर लेना है उसके बाद आपको इनका रस निकलना है और पील को अलग सेपरेट रख लेना है लेमन के छिलकें में लेमन से भी ज्यादा विटामिन होते हैं और विटामिन सी हेल्प करता है आपका वजन कम करने में लेमन पील्स में ये पेक्टिंग नामता इंग्रेडियंट होता है जिस जो हमारा शुगर अब्सॉर्शन को कम कर देता है जिससे क्या होता है कि आपका वेल्ट लोस में हेल्प मिलती है अब्सुर्शन के लेमन पील वाटर इस नोन एज बेस्स लेमन ब्रिड़िग ये हमारा सबसे जल्दी फैट को ख़तम करता है और हमारा जो लेमन पील्स होते हैं वह फैट को मेल्ट करने में बहुत हैं लेमन पील्स के बहुत सारे अलग हेल्थ बेनिफेट्स भी हैं जैसे यह cancer नहीं होने देता है, आपकी bone health को बहुत strong करता है, oral health में help करता है, internal worms नहीं होने देता, bacterial infection और fungal infection नहीं होने देता है, anti-depressant है, आपके blood pressure को regulate करता है, cysts और tumours को नहीं बनने देता है, rich source of vitamin C, और आपके skin के भी बहुत अच्छी तरह से care करता है. देखे, रस निकल गया है, और पील्स अलग हो गया है, अब हमें क्या करना है, वन लिटर पानी लेना है, और उसको उबलने के लिए रख देना है, देखे, पानी उबल गया है, अब इसमें हम पील्स डाल देंगे, lemon पील्स, और इसको अब 10 मिनिट्स के लिए अब बलने के लिए रख देंगे, 10 मिनिट्स हो गई है, बॉइल होते हुए, देख लीजे, अब कलर भी चेंज हो जाता है, हमारे फील्स का, तो अब ये ड्रेंग रेडी हो गया है, अब हमें इस ड्रेंग को एक कंटेमर में कलेक कर लेना है, फील्स के साथ ही कलेक करेंगे हम वन लिटर पानी को, और इसको कलेक करके रखले लेना है, इस पानी को हमें पूरे दिन में थोड़ी थोड़ी दिए में थोड़ाथोडा सा पीते रहे है, सबशा नाए है ये ये बंती कैसे है, बंनी के बारस ये खिखाये देती है आपको इसी तुरह से रोज बनानी है रोज पीना है और आप में एक्रसाइज जाएट जो भी आप पोलो कर सकते हैं शुरुआत में ये ड्रेंक आपको थोड़ा कड़वा लगेगा पर जैसे आप इसको पीना शुरू करेंगे रेगुलर होता जाएगा तो आपको ये अगर आपको फिर भी ये नहीं पिया जाता है तो आप इसमें वन स्पून हनी भी मिला सकते हैं इससे इसका टेस्ट हो जाएगा और आप अराम से पी पाएंगे मैं भी अपने ड्रिंक को एंजॉय कर घू हूँ आप भी करिए और मुझे अपने एक्स्पीजिएंस को कितना कम हुआ कितना आपको रिलीव मिला ये भी जरूर शेयर करिए थैंक्यू गाइस आज के लिए इतना ही मिलते है नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू